दोस्तों अगर डंके की चूट पे कहा जाए तो एडल्ट फिल्में हर उम्र के लोग देखते हैं कोई दूद का धुला हुआ नहीं है लेकिन इसके वज़े से हमारे दिमाग पर क्या-क्या दुश्प्रभाव पड़ते हैं इसके बारे में बहुती कम लोग जानते हैं शादी के बाद अगर आप ऐसी फिल्में देखते हैं तो इसका नुकसान नहीं होता लेकिन शादी से पहले देखने से ये आपको घातक नुकसान पहुचा रही है लेकिन इससे पहले की वीडियो शुरू हुआ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताक की आगे आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले अब भई जिन लोगों को ऐसी फिल्मे देखने की लट लग जाती है तो उनकी आने वाली जिन्दगी बहुत ही प्रभावित होती है इसके साथ ही शादी से पहले ऐसी फिल्मे देखने से आपकी शादी शुदा जिन्दगी भी बुरे तरीके से प्रभावित होती है चलिए अब हम आपको इस से होने वाले नुकसान के बारे में बताते हैं दिमाग सिकूरने लगता है जब आप एडल्ट फिल्मे देखते हैं तो इससे आपके दिमाग का विकास रुख जाता है आपके दिमाग में हमेशा इन फिल्मों से संबंदित खयाल चलते रहते हैं आप इससे हटकर कुछ भी सूच नहीं पाते रिसर्च में ये बात साबित हो चुकी है कि जो लोग बहुत ज्यादा एडल्ट वीडियोस देखते हैं उनका दिमाग धीरी-धीरे सिकोडने लगता है जिसका असार उनकी लाइफ पर भी पड़ता है हमेशा ही असंतुष्ट रहते हैं एडल्ट फिल्मों के अभिनेत्रियां बहुत ही खुबसूरत होती हैं जो की मेकप और एडिटिंग का कमाल होता है जो लोग इन फिल्मों को देखते हैं वो रियल लाइफ में भी ऐसी ही लाइफ पार्टनर की उम्मीद करते हैं लेकिन ऐसा नहीं हो सकता इसलिए वो हमेशा ही अपने पार्टनर से दुखी रहते हैं क्योंकि इनके दिमाग में तो आकर शक्फिगर और सुन्दर मॉर्डल घूंती रहती है लव हॉर्मोन की कमी पुरुश और महिला की शरीर में ऑक्सिटोसिन हॉर्मोन की कमी होने लगती है जिसे लव हॉर्मोन भी कहते हैं इसकी कमी होने से धीरे धीरे आपको शारेरिक सम्मंधों में रुची बिलकुल खत्म हो जाती है जिसके वजह से आपकी शादी शुदा जिन्दगी हमेशा ही डिफिकल्ट होते रहती है ऐसे में पुरुशों को महिलाओं के नजदीक जाने में डर लगता है वैवाहिक जीवन दुखी होना जैसा आप इन फिल्मों में देखते हैं फिर वही उम्मीद अपने लाइफ पार्टनर से भी लगाते हैं जो कि पॉसिबल ही नहीं है हम सभी जानते हैं कि ये सब हाकीकत में पॉसिबल नहीं है इसलिए आपके वैवाहिक जीवन में दरार पढ़ने लगती है और पार्टनर के साथ जगडे होने लगते हैं अवैद संबंधों को बढ़हावा मिलना आप कोई बात जानकर हैरानी होगी कि समाज में पनप रहे अवैद संबंधों की असली वज़य ये एड़र्ट फिल्में देखना ही है जब कोई वक्ती ऐसी फिल्में देखता है तो उसके दमाग में बार बार वही घुमता रहता है फिर अपने च्छाओं को पूरा करने के लिए ऐसे लोग अपने आसपास के लोगों को निशाना बनाते हैं आप सभी लोग इस बात से जरूर सहमत होंगे लड़कियों से जबरदस्ती जैसी घटनाएं बढ़ना इन फिल्मों को देखने के बाद कुछ लोग बेकाबू हो जाते हैं और उसी का नतीजा होता है लड़कियों से जबरदस्ती जैसी घटनाएं ऐसी फिल्में देखने के बाद दमाग आपके काबू में नहीं रहता और बुरा असार आप पर पड़ता है। अपने काम में ध्यान नहीं लगा पाते और धीरे धीरे उनकी पर्फॉर्मेंस डाउन होने लगती है। कई बार ये समस्य आप बीमारी का रूप भी ले लेती है जिसके बारे में आप किसी को भी बता नहीं पाते तो ये थी गलत फिल्में देखने के होश उड़ा देने वाले दुश्परिणाम तो आप हमें कमेंट करके बताई कहीं आप भी तो ऐसे क्लिप्स देखने के शौकिन तो नहीं है तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगियो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए तो फिर मिलते हैं धन्यवाद